जय तिरुपति बालाजी। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको तिरुमाला की वर्तमान स्थिति के बारे में बताने वाला हूँ। तिरुपति बालाजी का लड्डू प्रसाद के बारे में जो खबरें आ रही है उसके बारे में तो आपने सुना ही होगा। तो दोस्तों, इन खबरों के आने के बाद तिरुमाला में क्या-क्या चीज़ें परिवर्तित हुई है इसकी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। और दोस्तों, तिरुपति बालाजी के दर्शन करने में अभी कितना समय लग रहा है, तिरुमाला का मौसम कैसा है, इन सारी बातों की जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो पूरी जानकारी के लिए बने रहिए आप मेरे साथ वीडियो के अंत तक। दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं तिरुमाला के लड्डू प्रसाद के बारे में। दोस्तों, तिरुपति बालाजी के लड्डू प्रसाद के बारे में ऐसी खबरें आ रही थी कि लड्डू में जो घी मिलाया जाता है उस घी में मिलावट थी, जिसे आपने न्यूज़ में सुना ही होगा। और दोस्तों, ये लैब टेस्ट के आधार पर बताया गया था। दोस्तों, जब ऐसी खबरें मिली कि लड्डू को तैयार करने में जो घी मिलाया जाता है उस घी में आपत्तिजनक चीज़ें मिली हुई हैं, ऐसी खबरों के आने के बाद करोड़ों लोगों की आस्था को ठेस पहुंचा है। इसके बाद मंदिर प्रशासन की तरफ से पूरी तरह से शुद्धता को बरकरार रखने के लिए लड्डू प्रसाद में किसी भी चीज़ की मिलावट ना हो, इस बात को ध्यान में रखते हुए पुराने सप्लायर को बदल दिया गया है और नए सप्लायर के पास से शुद्ध नंदिनी घी को लिया जा रहा है और इसी नंदिनी घी से तिरुमाला में लड्डू प्रसादम को तैयार किया जा रहा है। दोस्तों, मंदिर की शुद्धता और लोगों की आस्था बनी रहे, इसके लिए मंदिर प्रशासन की तरफ से जिस किचन में लड्डू को तैयार किया जाता है, जिसे पोटू कहा जाता है, उस किचन को पूरी तरह से शुद्ध किया गया, मंदिर में होम किया गया और प्रभु से क्षमा प्रार्थना भी की गई ताकि तिरुमाला मंदिर की शुद्धता बनी रहे और यहाँ आने वाले भक्तों की आस्था भी बनी रहे। दोस्तों, अब बात करते हैं तिरुमाला के वर्तमान स्थिति की। तो दोस्तों, तिरुमाला में अभी ब्रह्मोत्सव की तैयारी चल रही है। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि ब्रह्मोत्सव के टाइम तिरुमाला में काफ़ी संख्या में भीड़ होती है और भीड़ इतनी होती है कि पूरा तिरुमाला क्षेत्र ही भक्तों से भर जाता है। दोस्तों, ब्रह्मोत्सव नवरात्रि के समय होता है। तो दोस्तों, अगर आप तिरुपति बालाजी के दर्शन के लिए जाना चाहते हैं तो आप इस बात का ध्यान रखें, क्योंकि हो सकता है कि इस दौरान ऑफलाइन दर्शन टिकट मिलने में भी परेशानी हो। दोस्तों, तिरुमाला में अभी के समय दर्शन में लगने वाले समय की बात करें तो जो भी लोग तीन सौ रुपये वाले स्पेशल एंट्री दर्शन टिकट से दर्शन के लिए जा रहे हैं तो उन्हें दर्शन करने में लगभग दो से तीन घंटे का समय लगा है। जो भी लोग सरदर्शन टोकन या फिर दिव्य दर्शन टिकट लेकर तिरुपति बालाजी के दर्शन के लिए जा रहे हैं तो उन्हें दर्शन करने में लगभग चार से पाँच घंटे तक का समय लग रहा है। और दोस्तों, जो भी लोग फ्री दर्शन लाइन से होकर तिरुपति बालाजी के दर्शन के लिए जा रहे हैं, यानी कि जिनके पास कोई भी दर्शन टिकट नहीं होता है और वे तिरुपति बालाजी के दर्शन के लिए जाते हैं, तो उन्हें फ्री दर्शन लाइन से होकर जाना पड़ता है। और फ्री दर्शन लाइन से होकर जो भी लोग तिरुपति बालाजी के दर्शन के लिए जा रहे हैं तो उन्हें अभी के समय में बहुत ही कम समय लग रहा है। लगभग छः से आठ घंटे में उन्हें फ्री दर्शन लाइन से होकर तिरुपति बालाजी के दर्शन मिल रहे हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं तिरुमाला के मौसम की।
दोस्तों, तिरुमाला में कल बारिश हुई थी और बारिश होने के कारण तिरुमाला का मौसम काफ़ी अच्छा हो गया है। हालांकि इससे पहले तिरुमाला में उमस वाली गर्मी थी और गर्मी के कारण लोगों को काफ़ी परेशानी हो रही थी, लेकिन जब से बारिश हुई है तो तिरुमाला के मौसम में कुछ सुधार हुआ है और गर्मी से भी राहत मिली है। दोस्तों, तिरुमाला से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाने का हमारा प्रयास अगर आपको अच्छा लगता हो तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ कमेंट में तिरुपति बालाजी का नाम जरूर लिखें। और अगर तिरुमाला से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज करके भी पूछ सकते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे चैनल पर आने वाले वीडियोस और ब्लॉग्स आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय बालाजी, जय गोविंदा।